आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक हुई। बैठक में कई अहम निर्णय लिए गए। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अयोध्या हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित करने को मंजूरी दी है। साथ ही रामायण महाकाव्य के रचनाकार महर्षि वाल्मीकि को श्रद्धांजलि स्वरूप इसका नाम महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या धाम रखने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दी गई। अयोध्या को वैश्विक तीर्थ स्थल और प्रमुख आर्थिक केंद्र के रूप में विकसित करने तथा विदेशी तीर्थयात्रियों, पर्यटकों तथा व्यवसायियों को आकर्षित करने के लिए अयोध्या हवाई अड्डे का अंतर्राष्ट्रीय दर्जा महत्वपूर्ण है। और कैबिनेट द्वारा लिए गए 2026 के दौरान चार करोड़ रुपए की लागत आएगी। पृथ्वी योजना में वर्तमान में चल रही पांच उप योजनाएं शामिल हैं। इनमें अक्रॉस, ओस्मार्ट, पेसर, एसएजीई, रीच आउट शामिल हैं। पृथ्वी प्रणाली विज्ञान दरअसल वायुमंडल, जलमंडल, भूमंडल, क्रायोस्फीयर और जीवमंडल जैसे घटक तथा उनके बीच के जटिल अंतर संबंध पर समग्र रूप से कार्य करता है। पृथ्वी एक व्यापक योजना है जो विभिन्न घटक पर एकीकृत अनुसंधान और नवीन कार्यक्रमों के विकास को सक्षम बनाएगी। साथ ही बड़ी चुनौतियों का समाधान करने और संसाधनों का पता लगाने में भी इससे मदद होगी। इसके अलावा कैबिनेट ने भारत और United State Agency for International Development के बीच एमओयू को भी मंजूरी दी। इसमें 2030 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन और ऊर्जा आत्मनिर्भरता के लिए भारतीय रेलवे से सहयोग पर करार पर हस्ताक्षर होने हैं। इस एमओयू में भारतीय रेलवे के लिए स्वच्छ ऊर्जा सहित दीर्घकालिक ऊर्जा योजना, रेलवे की इमारतों के लिए एक ऊर्जा दक्षता नीति, स्वच्छ ऊर्जा खरीद योजना तथा कार्यान्वयन के लिए तकनीकी सहायता आदि शामिल हैं। और साथ ही कैबिनेट ने फैसला लेते हुए हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में सहयोग को लेकर भारत सरकार और गुयाना गणराज्य के बीच एमओयू को स्वीकृति दी। इस हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में सहयोग से भारत को कच्चे तेल के स्रोत में विविधता तथा देश की ऊर्जा और आपूर्ति सुरक्षा में भी वृद्धि हासिल होगी। 11.2 बिलियन बैरल तेल की नई खोज से गुयाना दुनिया का नया तेल उत्पादक देश बन गया है। उसकी तेल की ये खोज कुल वैश्विक तेल का 18 प्रतिशत और खोजे गए तेल का 32 प्रतिशत है।